दोस्तों, आजकल कई लोगों के हाथ में कछुए की अंगूठी नज़र आ जाती है, पर शायद बहुत लोगों को मालूम नहीं होता है कि कछुए की अंगूठी उन्हें किस दिन और किस समय पहननी चाहिए और Kachua Anguthi को सही उंगली में पहनने से ही लाभ मिलता है। इसलिए इस वीडियो में हम बात करेंगे कि Kachua Anguthi किस उंगली में धारण करनी चाहिए और Kachua Anguthi पहनने का सही तरीका क्या है, जिससे कि यह अंगूठी आपको शुभ फल प्रदान करे, साथ ही धन आगमन के रास्ते खुलें और जीवन में तरक्की और सफलता प्राप्त हो। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा दें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, कछुए की अंगूठी के बारे में लोगों का सोचना है कि इस अंगूठी को पहनने से लाभ मिलता है, मगर बहुत से लोगों को इस अंगूठी को पहनने के बाद भी उचित फ़ायदा प्राप्त नहीं हो पाता है और पहनने का तरीका पता ही नहीं होता है। दोस्तों, ऐसा माना जाता है कि कछुए वाली अंगूठी पहनने से शरीर में सकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है। इसके अलावा इस अंगूठी को उन्नति का प्रतीक भी माना जाता है। वास्तु के अनुसार कछुआ भगवान विष्णु का ही अवतार माना जाता है। समुद्र मंथन के समय देवी लक्ष्मी के साथ कछुआ का भी प्रकट हुआ था, इसलिए कछुआ देवी लक्ष्मी का भी प्रिय माना जाता है। दोस्तों, कछुए वाली अंगूठी पहनने से भाग्य में भी वृद्धि होती है। इससे नौकरी और व्यापार में भी तरक्की की संभावनाएं बढ़ती हैं। साथ ही कछुए वाली अंगूठी पहनने से आत्मविश्वास में भी बढ़ोतरी होती है, क्योंकि ये सूर्य और मंगल ग्रह को बलवान बनाने में मदद करती है। और कछुए वाली अंगूठी धारण करने से धन की कमी कभी भी नहीं रहती है। दोस्तों, कछुए की अंगूठी पहनने से पहले कुछ खास बातों को जानना बेहद ज़रूरी होता है। इसे सही तरीके से पहनने से अधिक लाभ मिलता है। आपको बता दें कि कछुआ जल में रहने वाला प्राणी है। कभी-कभी वह धरती पर भी रहता है, इसलिए जल तत्व से जुड़ी चीज़ों में कछुआ फलता फूलता है। इसलिए कछुए वाली अंगूठी को सदैव जल तत्व वाली उंगली यानी इंडेक्स फिंगर या पृथ्वी तत्व वाली उंगली मिडिल यानी मध्यमा उंगली में पहनना शुभ होता है। और कछुए वाली अंगूठी को सोमवार या फिर शुक्रवार के दिन पहनना अच्छा माना गया है। बस ध्यान रखें कि अगर आप सोमवार के दिन का चुनाव करते हैं तो फिर कछुए वाली अंगूठी इंडेक्स फिंगर में पहनें, और यदि आप शुक्रवार को अंगूठी पहनना चाहते हैं तो फिर मध्यमा यानी बीच वाली उंगली में ही पहनें। दोस्तों, जितना ज़रूरी है Kachua Anguthi को सही दिन में पहनना, ठीक उतना ही ज़रूरी है सही समय पर पहनना, जिससे कि कछुए वाली अंगूठी का पूरा पूरा लाभ मिल सके।
इसके लिए आप सही दिन यानी सोमवार या फिर शुक्रवार को सूर्योदय होने के एक घंटे के अंदर आपको पूजा करके इस अंगूठी को धारण कर लेना चाहिए। यही समय इस अंगूठी को धारण करने के लिए बेस्ट समय है। आप सूर्योदय से एक घंटे तक इस अंगूठी को पहन लें और कछुए वाली अंगूठी चांदी के धातु की हो तो अत्यधिक लाभ मिलता है। दोस्तों, अब हम बात करेंगे कि कछुए वाली अंगूठी को धारण करने का सही तरीका क्या है। आप सोमवार या शुक्रवार के दिन प्रातःकाल उठकर स्नान आदि करके स्वच्छ वस्त्र धारण करें। फिर पूजा स्थल पर बैठकर लक्ष्मी माता की प्रतिमा के सामने कछुआ वाली अंगूठी को गंगा जल में तीन बार डुबकी लगाएं और फिर लक्ष्मी माता और कछुआ देवता से अपनी खुशियों व समृद्धि की कामना करें और लक्ष्मी जी के बीज मंत्र का 108 बार जाप करें। इसके बाद धूप दीप जलाकर विधिवत पूजा को संपन्न करें। इसके बाद आप कछुए वाली अंगूठी को सही उंगली में धारण करें। बस आपको इस बात का ध्यान रखना है कि इसकी डायरेक्शन सही होनी चाहिए। कछुए का मुंह पहनने वाले की तरफ ही होना चाहिए, जिससे कि धन उसकी ओर आए। गलती से भी कछुए का मुंह बाहर की तरफ ना हो, वरना पैसा पानी की तरह बह जाएगा और आपको कछुए की अंगूठी पहनने का कोई भी लाभ नहीं मिलेगा। तो दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो वीडियो में जय माँ लक्ष्मी या जय माता दी जरूर लिखें और वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।